अस्सलाम वालेकुम, welcome to GFXMentor। मैं आपका टीचर इमरान और आज मैं आप लोग के लिए लेकर आया हूँ एक स्पेशल छोटी सी क्लास और ये क्लास टारगेट कर रहा हूँ मैं उन लोगों के लिए जिनको लेयर से बहुत ज़्यादा डर लगता है। पता नहीं क्यों लगता है यार, हलवा है ये, और आप लोग इतना डर के बैठे हुए हो इस चीज़ से कि खैर आई नो आई नो शुरू में मेरे लिए भी बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग था, बट layers ऑनेस्टली स्पीकिंग बहुत आसान है। तो मैंने कहा कि एक छोटी सी क्लास लाजमी एक रखनी चाहिए जिसमें आप लोगों को ये चीज़ क्लियर हो जाए कि layers इतनी भयानक चीज़ नहीं है, इतनी खौफनाक चीज़ नहीं है, बहुत आसान है और इससे आप लोगों का काम आसान हो जाता है। वेल, Illustrator में इतना बड़ा मसला नहीं है layers का, क्यों? क्योंकि हमारे पास वेक्टर ऑब्जेक्ट्स है, हर एक ऑब्जेक्ट की अलहदा से पाथ होती है, तो हम कभी भी किसी भी वक्त उठा करके यूज़ कर सकते हैं अलग अलग ऑब्जेक्ट। आई मीन इवन अगर आप ले, एक ही लेयर पर भी बनाते हैं पूरा आर्टवर्क, तब भी आप हर एक ऑब्जेक्ट को अलहदा से सेलेक्ट कर सकते हो। नाउ अगर हम बात करें फोटोशॉप की तो वहाँ पे थोड़ा मसला है क्योंकि वहाँ पर पिक्सल बेस्ड है और वो हम फोटोशॉप में डिस्कस करेंगे। हाँ, फोटोशॉप की layers बहुत ज़्यादा क्रूशल है, वो हमें लेनी पड़ती हैं लाजमी, लेकिन अगर आप यहाँ पे layers ना भी लें तब भी आपका काम हो जाएगा। तो आइए मैं आप लोगों को जल्दी से बताता हूँ कि layers के पैनल में है क्या क्या छुपा हुआ। बाय द वे, ये वाली चीज़ें जो मैं अभी बताने लगा हूँ, हो सकता है ये उनको भी ना पता हो जो हमेशा से layers यूज़ करते आ रहे हैं। हो सकता है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ पक्का, लेकिन हाँ हो सकता है कि आप लोगों को भी कुछ नया पता चले इसमें। तो आइए देखते हैं जल्दी से। तो जैसे हम यहाँ Illustrator में आते हैं, आपके पास यहाँ पर जो ये पैनल है, इसमें यहाँ नीचे सबसे छोटा ये एक आइकन सेकंड लास्ट नंबर पे दिया हुआ है, दिस इज लेयर, और इसी के नीचे आपके पास आर्ट बोर्ड्स है। हम आर्ट आर्ट बोर्ड्स को डिस्कस नहीं कर रहे हैं, लेट्स टॉक अबाउट layers. और इस पे मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ तो ये पैनल खुल जाता है। अच्छा, एक बात याद रखिएगा कि अगर आप कोई दूसरा पैनल खोलेंगे तो वो पिछला बंद हो जाएगा। अगर आप अपना पूरा इंटरफेस यूँ नीटली रखना चाह रहे हैं तो दैट्स ओके। अगर आप चाह रहे हैं कि जी आपके सामने layers बैठी रहें तो बड़ा सिंपल सा है, ये layers का पैनल जो यहाँ पे टैब दिख रहा है इसको क्लिक करें और ड्रैग करके बाहर निकाल लें, ठीक है। सो बाकी सबको मैं बंद कर रहा हूँ, आज हम बात करेंगे सिर्फ layers की। ऑलराइट, व्हाट इज लेयर? लेयर कुछ नहीं है यार, एक स्टैकिंग ऑर्डर है। स्टैकिंग ऑर्डर क्या होता है कि एक चीज के ऊपर एक, जैसे फॉर एग्जांपल ये मेरा एक हाथ रहे, इसके ऊपर मैं दूसरा हाथ रख रहा हूँ, सपोज तीसरा हाथ भी रख रहा हूँ, एंड सो ऑन। ये तह ब तह मैं जैसे चीज़ें रखता जा रहा हूँ, ये स्टैक कहलाता है और layers बिल्कुल इसी तरह से हैं। सो अगर आप अपने ऑब्जेक्ट्स बनाते जा रहे हैं और न्यू लेयर लेते हैं, दूसरा ऑब्जेक्ट बनाते हैं, फिर न्यू लेयर लेते हैं, तीसरा ऑब्जेक्ट बनाते हैं, एंड सो ऑन, ये डिफरेंट layers हैं। अगर आप चाहें तो इसमें से कोई भी लेयर को हाइड कर सकते हैं, या लॉक कर सकते हैं, ठीक है। अब जैसे ये नीचे वाली दो Layers मैंने लॉक कर दी हैं, तो अब ये दोनों ना सेलेक्ट होंगी ना मूव होंगी, बस ये जो अनलॉक्ड है ये वाली, ये चीज़ मूव हो रही है, सही है। अच्छा, इसको मैं अनलॉक कर रहा हूँ। सो मैंने जैसे स्टार्ट में आपसे कहा था कि Layers Illustrator में इतना बड़ा मसला नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि अगर आप नहीं भी लेते हैं तब भी आपका हर ऑब्जेक्ट अलहदा से सेलेक्ट हो सकता है। एंड मज़े की बात यह है कि मैंने यहाँ पर इतने सारे ये जो बॉक्सेस बनाए हैं, ये सब के सब अलहदा अलहदा मेरे पास मौजूद है और मैं कभी भी किसी भी चीज़ को सिलेक्ट करके आगे या पीछे कर सकता हूँ। कैसे? यहाँ इसी Layers के पैनल में अगर आप आके देखें तो यहाँ एक छोटा सा ये एरो दिया हुआ है, ठीक है। इसको अगर आप क्लिक करें तो यहाँ पर आपके पास ये डिफरेंट जो रेक्टेंगल्स मैंने बनाए हुए हैं वो एक ऑर्डर में दिख रहे हैं। सो मिसाल के तौर पे मैं इनको थोड़ा सा कलर्स दे देता हूँ ताकि आप लोगों को समझने में और आसानी रहे। सो इसको मैं बंद कर रहा हूँ, Layers को यहाँ रख रहा हूँ। लेट से मैंने इस वाले में ये येलो डाल दिया, इस वाले में ग्रीन, सयान, ब्लू और यहाँ पे पिंक, ठीक है। अब ये इन सब की तरतीब आपको दिख रही है कि कौन किसके ऊपर है कौन किसके नीचे है, ठीक है। और एग्जैक्टली यहाँ पर भी आपको यही दिख रहा है। सो अगर ये येलो वाला जो सबसे पीछे है मैं इसको ऊपर लाना चाह रहा हूँ तो क्लिक करके ड्रैग करें और ऊपर ले आए लाइक दिस। अब ये सबसे ऊपर है और यही काम ज़रूरी नहीं है आप यहाँ से करो, आप सिंपली राइट क्लिक करके अरेंज कर सकते हो, सेंड टू बैक बिल्कुल पीछे चलाएगा, राइट क्लिक करें, अरेंज, ब्रिंग टू फ्रंट, आगे आ जाएगा। बहरहाल ये तो उस वक्त होता है अरेंज जब आप एक ही लेयर पर काम कर रहे हो, लेकिन अब ये पूरा एक तरह से एक ग्रुप हो चुका है। मुझे ये डिज़ाइन फाइनलाइज है, यहाँ तक का मेरा काम कंप्लीट है, अब इसके ऊपर कुछ करना है मुझे, तो बेहतर है कि आप एक न्यू लेयर ले लें, सही है। अब इस वाली लेयर को मैं लॉक कर देता हूँ क्योंकि मेरा जी यहाँ तक का काम हो गया। अब मैं कुछ और ऑब्जेक्ट बनाता हूँ, मिसाल के तौर पर मैं कुछ एलिप्स बना रहा हूँ, ठीक है। एंड uh, इसमें मैं कलर्स थोड़े से और मुख्तलिफ ले रहा हूँ। सो एक ये मैंने बनाया, एक और मैंने ये बना दिया, एक और मैंने ये बना दिया, ठीक है। सो अब जैसे ये तीन सर्कल जो यहाँ पर बने हुए हैं ये मेरे पास अलहदा से लेयर पर हैं, ठीक है। और आप जब चाहें इनको लॉक कर दें चाहे अनलॉक कर दें, ये आपके पास है ऑप्शन। यहाँ से आप हाइड करना चाह रहे हैं, ये छोटी सी आंख वाला आइकन बना हुआ है, आई बनी हुई है, इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो ये गायब या अपीयर हो जाते हैं, ठीक है। हाँ, अगर आपके पास बहुत सारा आर्टवर्क है और बहुत सारी Layers हैं, उसमें एक सबसे बड़ा कंफ्यूजन होता है कि मुझे एक पर्टिकुलर लेयर का ऑब्जेक्ट जो है वो सेलेक्ट करने हैं।
उसमें एक प्रॉब्लम ये हो सकता है, अगर आप यूं सेलेक्ट करने लगेंगे तो सारी Layers का डेटा सेलेक्ट हो जाएगा। बहुत छोटा सा काम करेंगे। देखें यहाँ इसी लेयर पर आखिर में ये अगर मैं जूम करके आपको दिखाऊं, एक छोटा सा सर्कल बना हुआ है, ठीक है। इस पर अगर आप क्लिक कर दें तो उस पर्टिकुलर लेयर के तमाम ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हो जाएंगे। सीधे अब मैं इसको मूव करूं तो सिर्फ यही चीज़ मूव हो रही होगी, राइट। बस ये दिमाग में रखें कि Layers आपके काम को थोड़ा सा मैनेज कर देती है, आपके काम को थोड़ा सा ऑर्गेनाइज कर देती है और आपके लिए आसानी पैदा करती है। तो इससे घबराइएगा मत। और एक बात याद रखें हमेशा, आप कुछ भी कर लें आपके कंप्यूटर में धमाका नहीं होगा, तो प्लीज़ ट्राई तो करो यार, इतना डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, राइट। सो देखें, अब मैं अगर इस पूरे को मैं नीचे करना चाह रहा हूँ तो सिंपली इसको ड्रैग करके नीचे ले आऊँगा। अब ये आपका पूरा सब कुछ इसके पीछे छुप गया। अगर मैं इसको पीछे लेके जाना चाह रहा हूँ, इसको ड्रैग करके नीचे ले आए, सो सिंपली लाइक दिस, ठीक है। अब मैं आप लोगों को Layers के बारे में कुछ और चीज़ें बता रहा हूँ। अच्छा, यहाँ से आप न्यू लेयर लेते हैं, पहले तो ये समझ लें, ये क्रिएट न्यू लेयर, ठीक है। अब मिसाल के तौर पर आपके पास बहुत सारी चीज़ें हैं और मुझे सिर्फ उसमें से कोई एक चीज़ देखनी है लेयर पे कहाँ पर एग्जिस्ट करती है। तो जैसे ये पीछे ग्रीन कलर का बॉक्स दिख रहा है, मैंने सिंपली इस पर क्लिक कर दिया, राइट। इस पे जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ उसने मुझे बता दिया कि ये इस वाली लेयर पर है, ठीक है। यहाँ नीचे आए, आपके पास एक मैग्नीफाइंग ग्लास बना हुआ है, लोकेट ऑब्जेक्ट लिखा हुआ आ रहा है। इस पे अगर आप क्लिक कर दें तो ये आपको ओपन करके बता देगा कि ये कहाँ मौजूद है। अब इसकी कब ज़रूरत पड़ सकती है कि मुझे सिर्फ इसको लॉक करना है। अब देखें ये लेयर वन के अंदर एक अलग से रेक्टेंगल बना हुआ है जिसको मुझे लॉक करना है। अब सारा आपका आर्ट वर्क अनलॉक्ड है सिवाय इसके, ये लॉक्ड है, ठीक है। अगर मुझे इसको ये करना हो कि जी आ, खाली हाइड करना है तो इसकी आई पे क्लिक कर दें। सो मतलब ये कि आपके पास इवन लेयर के अंदर जो डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स बने हुए हैं वो भी आपको अलहदा से दिख रहे हैं, ठीक है। ऑलराइट, नेक्स्ट काम, मैं इस लेयर को अब डिलीट कर रहा हूँ बिकॉज अभी इसकी ज़रूरत नहीं है। अभी हम सिर्फ एक ही लेयर की बात करें। आप लोगों ने मेरी एक जो पिछली एक क्लास थी, कुछ अर्सा पहले एक क्लास थी मास्किंग वाली, वो यकीनन आप लोगों ने देखी होगी कि अगर हम इस तरह से मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स बनाते हैं और हम उसके ऊपर कोई भी शेप बनाकर सेलेक्ट करते हैं सबको और राइट क्लिक करके मेक क्लिपिंग मास्क बना देते हैं। अब ये क्या होता है कि ये पूरा एक ही ऑब्जेक्ट बन जाता है, ठीक है। नाउ आपके पास Layers में एक और ऑप्शन है मास्किंग का ही, क्लिपिंग मास्क का। सो, अगर इसी तरह से मैंने ये ऑब्जेक्ट्स रखे हुए हैं, ये ऊपर से एक ऑब्जेक्ट रखा है, इन सबको मैं सेलेक्ट करके यहाँ पर एक ये छोटा सा बटन दिया हुआ है, ज़रा दोबारा दिखा देता हूँ जूम करके, मेक रिलीज क्लिपिंग मास्क लिखा हुआ आ रहा होता है इस पर। इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो ये भी आपको मास्क करके दे देगा। लेकिन मज़ेदार सी बात यह है कि ये आपकी चीज़ें लॉक्ड नहीं हैं, आप जब चाहें इनको एडिट कर सकते हैं। अब चूंकि ये लेयर के ऊपर हुआ है, ये आपस में इंटरैक्ट इस तरह से कर रहा होता है कि ये आपका आ, इसके साथ साथ ही आपको अलहदा से सेलेक्ट करना होगा, मतलब लॉक नहीं है, ये लिंक नहीं है एक तरह से, ठीक है। सो यहाँ तक आप लोगों को आई होप समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट आपके पास आ रहा है न्यू लेयर और यहाँ से डिलीट लेयर, ये जो है लेयर को ये यहाँ से पूरा सेलेक्ट करके ये आप डिलीट कर सकते हो, बट ये अभी डिलीट नहीं करेगा बिकॉज आपके पास एटलीस्ट दो Layers होंगी तब ये डिलीट होगा, ठीक है। सो एनीवेज मैंने एक न्यू लेयर लेकर के ये पूरी लेयर डिलीट करना चाह रहा हूँ। मैंने यहाँ पर क्लिक किया और यहाँ पर आके क्लिक कर दिया। दूसरा एक ऑप्शन ये है इसको डिलीट करने का कि आप सिंपली इसको लेयर को ड्रैग करो और इस पर लाके ड्रॉप कर दो, ये तब भी डिलीट हो जाएगा, ठीक है। अगर आप किसी भी लेयर पर डबल क्लिक करते हैं यहाँ पर जहाँ पर इसका नाम लिखा हुआ है, आप इसका नाम चेंज कर सकते हैं। सो इसका नाम कुछ भी रख दें, राइट, ऑलराइट। <clears throat> प्लस अगर आप लेयर पे इस जगह पे डबल क्लिक करते हैं तो आपके पास ये एक पैनल खुल जाता है जिसमें आप इसका नाम रख सकते हैं और यहाँ कलर चेंज कर सकते हैं। अच्छा जी, ये कलर किस चीज़ का है? अब देखें, बाय डिफ़ॉल्ट जब आप न्यू लेयर, न्यू इमेज लेते हैं या न्यू डॉक्यूमेंट लेते हैं, आप जब भी कोई चीज़ को सेलेक्ट करते हो यू सी ब्लू कलर, आपको यहाँ पे बड़ा सिंपल सा ब्लू कलर की सिलेक्शन दिख रही होती है, ठीक है। अगर आप चाह रहे हैं कि जी इसका ये कलर ब्लू ना आए सिलेक्शन का, डबल क्लिक करें, यहाँ से आप कलर चेंज कर सकते हैं। ये मैं पहले भी एक क्लास में किसी में बता चुका हूँ। बहरहाल आप, अब चूंकि ये लेयर से रिलेटेड है तो इसलिए मैं चाह रहा हूँ कि यहाँ पे ये मैं बता दूँ, ठीक है। ओके, नेक्स्ट, यहाँ पर जैसे मैंने बताया ये छोटा सा सर्कल आ रहा है, ये आपके लेयर के पूरे कंटेंट्स को सेलेक्ट कर लेता है, ठीक है जी। अब छोटी छोटी सी चीज़ें और, कई मरतबा जो हैं वो स्टूडेंट्स कहते हैं कि सर ये इतनी सी जगह में हमें दिख ही नहीं रहा होता कि यहाँ बना हुआ क्या है। तो यार इसके लिए बड़ा सिंपल सा काम ये है कि आप यहाँ पे ये जो फ्लाई आउट बटन दिया हुआ है, ये वाला कुछ लाइंस बनी हुई हैं, इस पे अगर आप क्लिक करें तो आपके पास एक पूरा मेन्यू आ रहा होता है। इसमें सबसे आखिर में आपके पास आ रहा है पैनल ऑप्शंस, इस पे क्लिक कर दें, ठीक है। और यहाँ से आप अपनी लेयर के ये जो थंबनेल है इनको बड़ा कर सकते हैं। सिंपली आप लार्ज कर दें या इवन अदर कर दें। समटाइम्स मैं ये लें, बहुत बड़ा सा कर देते हैं, 80 पिक्सल्स, ओके करें तो ये आपकी बड़ी सी थंबनेल आ रही होगी। तो लाइक विजिबिलिटी का भी इशू नहीं है, आपको बहुत इजीली समझ में आ जाएगा। हाँ, मगर ये थोड़ी सी जगह आपकी स्क्रीन पे ज़्यादा घेरेगी, it is up to you, सही है। एंड uh, दूसरी बात, जैसे मैंने कहा था कि सर्कल का, तो याद रखिएगा ये सर्कल पे आप जब भी क्लिक करते हैं उस पर्टिकुलर कंटेंट को आप सेलेक्ट कर रहे होते हो। तो आप डायरेक्टली सारे ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करना चाह रहे हैं एक लेयर पे, आप इस पर क्लिक कर दें, ये सारे सेलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। नाउ पैनल ऑप्शंस के बाद आपके पास एक चीज़ और मैंने मैश वाली क्लास में बताई थी कि अगर आप कंट्रोल के साथ इसकी आई पे क्लिक करो तो ये आउटलाइन मोड में आ जाती है, सिर्फ ये लेयर आउटलाइन मोड में है। सो मिसाल के तौर पर अगर आपके पास दूसरी लेयर है जिसमें मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स बने हुए हैं, अगर आप एक को करते हैं तो वो दूसरी वाली नॉर्मल दिख रही होगी जिस पे आपने कंट्रोल के साथ आई पे क्लिक किया है, वो सिर्फ आउटलाइन मोड में जाएगी। लेकिन अगर आप पूरा आर्टवर्क ही अपना आउटलाइन मोड में देखना चाह रहे हैं तो कंट्रोल वाई शॉर्टकट है आपका, ठीक है, ये आपका पूरा आउटलाइन मोड में आ रहा है। ना कंट्रोल वाई गलती से अगर प्रेस हो जाए तो प्लीज़ दोबारा कंट्रोल वाई प्रेस कर लिया करें, आपका चीज़ें सब कुछ नॉर्मल हो जाएंगी, ठीक है। ना मैं इस लेयर को, ऊपर वाली लेयर को डिलीट कर रहा हूँ, ठीक। नेक्स्ट आपके पास यहाँ पर ही कुछ और ऑप्शंस आ रहे हैं, ठीक है। नाउ, uh, इसमें मैं इन तमाम चीज़ों को तो डिस्कस नहीं करूँगा। हाँ, अलबत्ता एक काम है कि इसमें एक छोटी सी चीज़ बहुत मज़ेदार सी है, release to layer sequence and release to layer build. Sometimes ये होता है कि हम, आ, आ, कोई आर्टवर्क बनाना चाह रहे हैं और लेट्स से मैं एक कैरेक्टर बना रहा हूँ या कोई भी चीज़, चलें एक कैरेक्टर बना लेते हैं, ठीक है। सो मैंने एक सिंपल सा सर्कल लिया और एक मैंने राउंडेड रेक्टेंगल लिया, ठीक है, इसका मैं कलर चेंज कर रहा हूँ एंड एक मैंने ये बनाया और एक मैंने ये बनाया, ठीक है, और इसको मैं सेंड टू बैक कर रहा हूँ या सिंपली इसी में नीचे आकर के, यार मैं पैनल अपना छोटा कर रहा हूँ, थंबनेल्स बहुत बढ़िया रही हैं, मेरी आदत नहीं है इतनी बड़ी थंबनेल्स की। हाँ, अब देखिए मैं ये वाला सेलेक्ट किया हुआ है, मुझे ये बता रहा है कि ये सेलेक्टेड है, ठीक है, और इसको मुझे लेके जाना है इस एलिप्स के नीचे, मैंने सिंपली यूँ ले गया, ठीक है, और इसको मैंने यहाँ रख दिया, ठीक है जी। एंड, uh, साथ ही साथ मैं इसके दो पैर भी बना देता हूँ, ठीक है, बहुत ज़्यादा मोटे हैं पैर, पैर थोड़ा सा पतले कर देते हैं, ओके। इसका मैं कलर भी, अ, डार्क रख रहा हूँ, ठीक है, एंड इन दोनों को भी मैं पीछे लेके जा रहा हूँ, ठीक है। नाउ अब देखें मैं ये सब कुछ उठा करके लेके जाना चाह रहा हूँ किसमें, अपना आफ्टर इफेक्ट्स में या कहीं पर भी किसी भी सॉफ्टवेयर में लेके जा रहा हूँ, बट मुझे वहाँ पर इन सब की Layers चाहिए। अब ऑब्वियसली यार मुझे Layers चाहिए तो मैंने यहाँ पर तो क्या किया है कि हर एक ऑब्जेक्ट को मैंने इस तरह से किया है कि एक ही लेयर पे बना दिया है। हाँ, यहाँ अलबत्ता मेरे पास डिफरेंट Layers हैं। अब इन सबको अलग-अलग लेयर पे ले जाने के लिए एक तरीक़ेकार आप कर सकते हैं कि आप इस लेयर को क्लिक करें, सेलेक्ट करें एंड यहाँ पर आएँ एंड देखें आपके पास दो ऑप्शन आ रहे हैं, release to layer build and release to layer sequence. Let's go for build, ठीक है। और अगर आप देखें तो layer 2, layer 3, layer 4, layer 5, इन सब में एक एक ऑब्जेक्ट स्टेप बाय स्टेप आ रहा है। सो यहाँ पर है, फिर यहाँ पर ये दो हैं, यहाँ पे ये तीन चीज़ें हैं, यहाँ पे चार चीज़ें हैं, यहाँ पे पांच चीज़ें हैं, यहाँ पे छः चीज़ें हैं, लेकिन ये वो चीज़ नहीं है जो मैं चाह रहा था, ठीक है। सो मैं इसको अब कर रहा हूँ अंडू बिल्ड। बस याद रखिएगा कि ये करेगा कि आपके, आ, हर ऑब्जेक्ट एक एक बार बिल्ड कर रहा होगा, ठीक। नेक्स्ट हमारे पास जो ऑप्शन था वो ये था सीक्वेंस। अच्छा, सीक्वेंस क्या करेगा, कि आपके हर ऑब्जेक्ट को एक अलहदा से लेयर पर रख देगा। सो, अ, अगर मैं इन सबको हाइड कर दूं, यहाँ देखें, यहाँ पे सिर्फ ये है, यहाँ पे ये है, यहाँ पे ये है, एंड सो ऑन। हर ऑब्जेक्ट एक अलहदा लेयर पर है। लेकिन अगर आप गौर से देखें तो ये तमाम layers इस लेयर के अंदर हैं, ये बिल्कुल वही हैं जो सब layers होती हैं। बहरहाल घबराए नहीं, इसको सिंपली इन सबको सेलेक्ट करें। किस तरह से मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ, मैंने पहले इस पर क्लिक किया, शिफ्ट दबा के मैंने यहाँ क्लिक किया तो सारी लेयर सेलेक्ट हो जाएंगी। एंड देन इन सबको पकड़ के यहाँ ऊपर की तरफ ड्रैग करें। अब जैसे ही आप ऊपर की तरफ ड्रैग करेंगे ये सारी layers अलहदा अलहदा हो जाएंगी। फिर ये लेयर वन ज़ाहिर है ये खाली रह जाएगी क्योंकि हम सब इस सब चीज़ों को अलहदा लेयर पर ला चुके हैं। तो आप चाहें तो इसको डिलीट कर दें लेयर वन को। अब ये आपकी सारी चीज़ें अलहदा लेयर पर आ चुकी हैं, ठीक है। तो आई होप यहाँ तक के तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा, इतना बड़ा कोई टेंशन नहीं है। बस याद रखिएगा कि आपको कोई भी ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करना है प्लीज़ आप उस पर क्लिक कर लें। हाँ, एक और बात जो कन्फ्यूजन आप लोगों को होती है वो ये होती है कि यार इसमें से हमें पता कैसे चलेगा कौन सी लेयर में क्या है। तो यार प्लीज़ इन सब चीज़ों का नाम रख लो। अब जैसे ये है, मैं इसका नाम रख देता हूँ राइट लेग, ठीक है। ये वाला है मेरा लेफ्ट लेग एंड ये है लेफ्ट आर्म, ये इसकी बॉडी, ये इसका हेड और ये इसका राइट आर्म। सो याद रखें कि आ, मुझे पता है बहुत सारे लोगों को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है, बहुत अजियत होती है चीज़ों का नाम रखने में। मैंने कई मरतबा अपने स्टूडेंट्स का भी काम देखा है, तो इवन फ़ाइलों का नाम रखते हुए लोगों को बहुत ज़्यादा सुस्ती हो रही होती है। तो यार प्लीज़ नाम प्रॉपरली रख लिया करें, बिकॉज इवन फाइलों में अगर फाइल्स में अगर आप नाम नहीं रखते हैं प्रॉपरली तो आप खुद परेशान हो जाएंगे कि आप फाइल्स कैसे सर्च करेंगे। अगर आपकी हार्ड ड्राइव में दस हज़ार फाइलें रखी हुई हैं, सबका नाम अनटाइटल्ड है, हाँ ठीक है आगे नंबर्स हैं, लेकिन हाउ डू यू नो कि उस पर्टिकुलर फाइल में क्या है। तो जो चीज़ बना रहे हो उसका नाम वही रख लो यार, बहुत आसानी है, आपके लिए फ़ायदा है। उसी तरह से layers, अगर आपके पास layers बहुत ज़्यादा हैं प्लीज़ नाम रखें उनका, राइट, एंड ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। सो यहाँ तक तो आई होप समझ में आ गया होगा। इससे ज़्यादा इसमें कुछ भी नहीं है मसला, इससे घबराएं नहीं। और आई होप आप लोग अब layers पे काम करेंगे। लेकिन स्टिल अगर आप लोगों को कुछ पूछना है, कोई मसला है इसमें और भी कुछ छोटी छोटी चीज़ें मैं नहीं समझता कि वो इस वक्त ज़रूरी है आप लोगों को बताना, बट स्टिल अगर आप लोगों को कुछ पूछना है मैसेज करो यार मुझे, कोई मसला नहीं, मैं आपको हमेशा जवाब देता हूँ। कभी कभार लेट हो जाता हूँ लेकिन मैं ज़रूर जवाब दूंगा। एंड आई होप आप लोगों को ये छोटा सा सेशन पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, और अभी तक आप लोगों ने अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या कर रहे हो यार, सब्सक्राइब करो, लाल बटन है इतना बड़ा सा यहाँ, ये रहा नीचे, उसको प्लीज़ प्रेस करो और सब्सक्राइब करो यार। Thank you.